जय हिंद दोस्तों, welcome to gk classes. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग एक और वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, आबकारी विभाग में कांस्टेबल के पद पर वैकेंसी निकली हुई है। योग्यता की बात करें तो बारहवीं पास यानी कि टेन प्लस टू, अगर आपने बारहवीं पास कर रखी है तो आप आवेदन कर सकते हैं। आबकारी विभाग में आप नौकरी पा सकते हैं। कांस्टेबल के पद पर वैकेंसी निकली हुई है। तो अगर आप आबकारी विभाग में नौकरी करना चाहते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है, आप जल्दी से आवेदन कर दें। अब कहाँ पर वैकेंसी निकली है, किस राज्य में वैकेंसी निकली है, कुल पदों की संख्या कितनी है, आवेदन शुल्क कितना है, इन सब चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में आगे डिटेल में समझेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए। चलिए देखते हैं। आप यहाँ पर देखें तो आपको यहाँ पर बताया गया है कि भाई विभाग कौन सा है, तो मध्य प्रदेश का आबकारी विभाग है। वैकेंसी जो निकली हुई है वो मध्य प्रदेश राज्य में निकली हुई है, ठीक है। भर्ती बोर्ड जो है मध्य प्रदेश व्यापम है और पद जो है वो आबकारी कांस्टेबल के पद हैं। कुल पदों की संख्या है दो सौ और श्रेणी जो है वो एमपी गवर्नमेंट जॉब यानी कि सरकारी नौकरी है मध्य प्रदेश में। आवेदन करना है आपको ऑनलाइन, स्थान मध्य प्रदेश। जाहिर सी बात है जब नौकरी मध्य प्रदेश राज्य में निकली है तो आपको नौकरी भी वहीं करनी है, ठीक है। जो आपको फॉर्म भरना है वो ऑनलाइन भरना है और उसके लिए यहाँ पर वेबसाइट दिया गया है, तो इसके लिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जाके आवेदन कर सकते हैं। तो ये मोटा-मोटा यहाँ पर जानकारी दिया गया हमें कि भाई मध्य प्रदेश में आबकारी विभाग में दो सौ पदों पर कांस्टेबल के वैकेंसी निकली हुई है, आप चाहें तो वहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। थोड़ी और जानकारी देते हैं आपको। यहाँ पर देखिए तो आ, पद का नाम जो है आबकारी कांस्टेबल है और कुल पद कितने हैं दो सौ। ये तो हम पहले ही देख चुके हैं, ठीक है, ये तो हम पहले ही देख चुके हैं। अब यहाँ पर देखें तो योग्यता की बात की गई है, योग्यता दसवीं या बारहवीं पास है ना। अगर आप हाई स्कूल या इंटरमीडिएट अगर आपने पास कर रखा है तो आपके लिए सुनहरा मौका है। एज लिमिट की बात की जाए तो अट्ठारह से पैंतीस साल, अगर आपकी उम्र अट्ठारह से पैंतीस साल के बीच में है तो आप आवेदन कर सकते हैं। कुछ लोगों को आयु में छूट भी मिलेगी, तो उसके लिए आप नोटिफिकेशन को देख लें कि आप कौन से वर्ग में आते हैं, तो आपको उसके अनुसार छूट मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पर आगे देखें तो वेतन की बात की गई है। वेतन मान यानी कि आबकारी विभाग मध्य प्रदेश के अंतर्गत जिन अभ्यर्थियों का कांस्टेबल के पद पर नियुक्ति होगा उन्हें विभाग द्वारा सातवां वेतनमान के आधार पर प्रतिमाह वेतन भुगतान किया जाएगा। तो मध्य प्रदेश आबकारी विभाग में जो कांस्टेबल के पद पर आपकी नियुक्ति होगी तो वहाँ के अनुसार आपका सातवां वेतनमान लगेगा, उसके अनुसार आपको हर महीने सैलरी मिलेगी, ठीक है।
अब आवेदन शुल्क की बात करें तो भैया सामान्य वर्ग में अगर आप आते हैं तो आपको पाँच सौ रुपया जमा करना पड़ेगा, ये आवेदन शुल्क है। ओबीसी में आते हैं तो पाँच सौ रुपया जमा करना पड़ेगा और अगर आप एस सी एस टी में आते हैं तो आपको दो सौ पचास यानी कि ढाई सौ रुपया आवेदन शुल्क देना होगा, तभी आप आवेदन कर सकते हैं, तभी आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। अब कुछ महत्वपूर्ण तिथियों के बारे में बात करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि नोटिफिकेशन जो जारी हुआ है वो सोलह ग्यारह दो हज़ार बाईस यानी कि सोलह नवंबर को इसका नोटिफिकेशन जारी हुआ है। और आवेदन आपको कब से करना है? दस दिसंबर से करना है। तो भैया नवंबर में ही नोटिफिकेशन आउट हो गया है, तैयार हो जाइए। दस दिसंबर से आपको आवेदन करना है, यानी आवेदन प्रक्रिया जो है वो दस दिसंबर से शुरू हो जाएगी और अंतिम तिथि है चौबीस दिसंबर, यानी कि दस को शुरू होगा, चौबीस को ख़त्म होगा, यानी कि आपको चौदह दिनों का मौका मिलेगा आवेदन करने के लिए। तो अभी आपका नवंबर चल रहा है, मैंने पहले ही आपको सूचना दे दिया है, आप बिल्कुल तैयार हो जाइए। दस दिसंबर से आवेदन आपको करना है, तैयारी में बिल्कुल लग जाइए। स्थिति की बात करें, ये जो वैकेंसी है इसकी स्थिति की बात करें तो जारी है, जारी मतलब कि प्रक्रिया में है, नोटिफिकेशन आउट हो ही चुका है, अब फॉर्म भरना है, उसके बाद में परीक्षा करवानी है, ठीक है। तो ये बात हो गई भैया आबकारी विभाग में जो 200 पदों पर कांस्टेबल की भर्ती निकली हुई है उसके बारे में मैंने आपको जानकारी दे दिया है। अब आप तैयार हो जाइए, 10 दिसंबर से आपको आवेदन करना है, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पर क्लिक कीजिए ताकि ऐसे ही जॉब से रिलेटेड वीडियो आपको मिलते रहें। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। जय हिंद।